सुबह उठने के बाद इन पांच चीजों का दर्शन कभी नहीं करना चाहिए, जीवन में दुर्भाग्य आता है। भगवान श्री कृष्ण ने पांच ऐसी वस्तुओं के बारे में बताया है, यदि सुबह इन पांच वस्तुओं के दर्शन कोई मनुष्य कर लेता है तो उसका दुर्भाग्य तुरंत ही जलकर भस्म हो जाता है और उसके जीवन में उन्नति होती है। नमस्कार, आपका स्वागत है। जीवन में पुण्य और लाभ पाने के लिए हर मनुष्य कई धर्म कर्म करता है। शास्त्रों में ऐसे कई कामों के बारे में बताया गया है जिन्हें करने से मनुष्य को पुण्य मिलता है। सभी प्राचीन पुराणों में प्रातः काल के समय को सबसे अधिक महत्व दिया गया है। सभी प्रकार के व्रत, अनुष्ठान, पूजा इत्यादि के लिए सुबह का समय ही सर्वोत्तम माना गया है। सुबह के समय हम जो भी कार्य करते हैं उसका प्रभाव दिन भर हमारे ऊपर रहता है। यदि सुबह सुबह सकारात्मक कार्य किए जाए तो इसका लाभ हमें प्राप्त होता है, किंतु सुबह यदि हम अशुभ और निंदनीय कर्म करते हैं तो इसका नकारात्मक प्रभाव हमारे जीवन पर अवश्य ही पड़ता है। और यदि हम नित्य ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे हमारे जीवन का पतन होने लग जाता है। गरुड़ पुराण में कुछ ऐसी भी चीजें बताई गई हैं जिन्हें केवल देख लेने से ही मनुष्य को पुण्य और लाभ की प्राप्ति हो जाती है, और कुछ ऐसी चीजों का वर्णन भी मिलता है जिन्हें सुबह उठने के बाद हमें भूल से भी नहीं देखना चाहिए। जो भी व्यक्ति रोज सुबह इन चीजों का दर्शन कर लेता है उसे दुख एवं दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं हमें सुबह किन चीजों का दर्शन करना चाहिए और किन चीजों का नहीं। सबसे पहले जान लेते हैं सुबह कौन सी चीजों को देखना अशुभ और अमंगलकारी होता है। सबसे पहली वस्तु है आईना। सुबह उठते ही आईना देखना अशुभ माना गया है। जागने के तुरंत बाद दर्पण में अथवा जल में अपना प्रतिबिंब देखने पर व्यक्ति पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। नित्य ऐसा करने से जीवन में दुर्भाग्य बना रहता है। दूसरी बात है चरित्रहीन व्यक्ति के दर्शन। गरुड़ पुराण के अनुसार किसी भी व्यक्ति को सुबह उठने के बाद किसी भी चरित्रहीन और पापी व्यक्ति के दर्शन नहीं करने चाहिए। चरित्रहीन व्यक्ति के दर्शन करने से मन में काम भावना जागृत हो जाती है, जिस कारण व्यक्ति के मन में दिन भर बुरे विचार आते हैं। उसका ना ही पूजा पाठ में मन लगता है और ना ही किसी कार्य में। इसीलिए ऐसे किसी व्यक्ति का मुख कभी नहीं देखना चाहिए जो चरित्रहीन हो। तीसरी बात है क्रोधी व्यक्ति का मुख। गरुड़ पुराण के अनुसार सुबह उठने के बाद किसी क्रोधी व्यक्ति के मुख के दर्शन करना अशुभ और अमंगलकारी होता है। यह व्यक्ति के मन में भय की स्थिति उत्पन्न करता है। रोज सुबह किसी का क्रोधी मुख देख लेने से इसका बहुत ही अशुभ प्रभाव मन पर पड़ता है और व्यक्ति निराश एवं उदास रहने लगता है। साथ ही उसका स्वभाव भी क्रोधी बनने लगता है। इसीलिए ऐसे क्रोधी व्यक्ति का मुख कभी न देखे। इससे अच्छा आप किसी हंसते हुए व्यक्ति की तस्वीर घर में लगाए अथवा श्री कृष्ण का चित्र अपने बेड के सामने लगाए। आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा। चौथी है नुकीली चीजें। सुबह उठने के बाद नुकीली चीजों के दर्शन नहीं करने चाहिए। Vastu shastra के अनुसार नुकीली और कांटेदार चीजें नकारात्मक ऊर्जा छोड़ती है। सुबह इनके दर्शन करने से इसका नकारात्मक प्रभाव मन पर पड़ता है और व्यक्ति के मन में हिंसक विचार उत्पन्न होने लगते हैं।
पांचवी है गंदगी। Vastu shastra के अनुसार मनुष्य को सुबह उठने के बाद कभी गंदगी के दर्शन नहीं करने चाहिए। इससे जीवन दुर्भाग्य से भर जाता है, जीवन में नकारात्मकता आती है और व्यक्ति अधोगति करता है। इसीलिए कहा जाता है कि घर के आंगन को हमेशा स्वच्छ रखना चाहिए। घर के सामने कभी गंदा पानी और गंदगी कभी नहीं रखनी चाहिए। जिस घर के लोग रोज सुबह उठकर गंदगी के दर्शन करते हैं, उन्हें जीवन भर गरीब और दुखी ही रहना पड़ता है। आइए अब जानते हैं भगवान श्री कृष्ण के अनुसार सुबह कौन सी चीजें देखना शुभ होता है। गोमूत्रम गोमयम दुग्धम गोधूलिम गोष्ठ गोष्पदम पक्क सस्यान्वितम क्षेत्रम दिष्टा पुण्यम लभे ध्रुवम। सबसे पहली चीज है गोमूत्र। गोमूत्र को बहुत ही पवित्र माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार गोमूत्र में मां गंगा का वास होता है। गोमूत्र को औषधि के रूप में भी उपयोग किया जाता है। इसे पीने से कई बीमारियों का इलाज किया जा सकता है। गोमूत्र को धारण करने से मनुष्य की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। लेकिन गरुड़ पुराण के अनुसार गोमूत्र को केवल देख लेने से ही मनुष्य को पुण्य और लाभ की प्राप्ति हो जाती है। दूसरी चीज है गोबर। गाय हिंदू धर्म में पूजनीय है। शास्त्रों में गाय को भगवान के समान माना जाता है। गाय के गोबर का भी बहुत महत्व है। किसी भी स्थान को पवित्र करने के लिए गाय के गोबर का प्रयोग किया जाता है। यदि मनुष्य पवित्र भावना से गाय के गोबर को मात्र देख ले तो भी उसे पुण्य की प्राप्ति हो जाती है। तीसरी चीज है गोदुग्ध। गाय के दूध के कई फायदे होते हैं। गाय का दूध कई रोगों के लिए दवाई का काम भी करता है। कलयुग में गाय का दूध भी अमृत के समान बताया गया है। जो मनुष्य गाय को दूध देते हुए देख ले, उसे निश्चित ही शुभ फल मिलता है और पुण्य की प्राप्ति होती है। चौथी चीज है पकी हुई खेती। फसलों से भरे हुए खेत देखना हर किसी को पसंद होता है। हरे भरे खेतों को देखकर मन को शांति मिलती है। फसलों से भरे हुए खेत केवल सुंदरता ही नहीं, पुण्य के भी प्रतीक होते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार पकी हुई फसलों से भरे हुए खेत को देखने से मनुष्य पुण्य और लाभ मिलता है। और पांचवी चीज है तुलसी का पौधा। सुबह सुबह तुलसी के पौधे के दर्शन करने मात्र से व्यक्ति के सभी पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं। सुबह तुलसी को जल देने से व्यक्ति की दरिद्रता का नाश हो जाता है। शाम को तुलसी के पास दीपक जलाने से घर से नकारात्मकता समाप्त हो जाती है और घर में क्लेश नहीं होता है। तो दोस्तों, ये थी वह पांच चीजें जिनके दर्शन रोज सुबह उठकर करने चाहिए। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का धन्यवाद।